तो बात करते हैं कैल्शियम की, जो कि एक मिनरल होता है और इसका अपने बॉडी के अंदर क्या-क्या फंक्शंस होता है। तो हमें अच्छे से पता है कि कैल्शियम अपने हड्डियों के लिए, अपने दांतों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। लेकिन अगर हमारे बॉडी में कोई ब्लड वेसल्स डैमेज हो जाए, इंजर्ड हो जाए और ब्लीडिंग होने लगे, तो एक्सेसिव ब्लीडिंग को प्रिवेंट करने के लिए ब्लड क्लॉट हो जाता है और इस ब्लड क्लॉटिंग के लिए हमें ज़रूरत होती है कैल्शियम की। तो कैल्शियम अपने हड्डियों या दांतों के अलावा ब्लड क्लॉटिंग के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और अगर हम सेल्स की बात करें तो हमारे बॉडी में कई सारे जो सेल्स हैं उनकी सेल मेम्ब्रेन की प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए भी कैल्शियम ज़रूरी होता है। तो कैल्शियम का रोल सेल मेम्ब्रेन में भी होता है, सेल्स के लिए भी ज़रूरी होता है कैल्शियम। और अगर हम अपने नर्वस सिस्टम की बात करें तो नर्वस सिस्टम के लिए भी कैल्शियम बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि जो इम्पल्स कंडक्शन होता है उसके लिए कैल्शियम रिक्वायर्ड होता है। तो इसलिए कैल्शियम नर्वस सिस्टम के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अपने बॉडी के अंदर जो भी सारे मसल्स होते हैं तीन टाइप के, वो स्मूथ मसल हो, स्केलेटल मसल हो या कार्डियक मसल हो, इन मसल्स की कॉन्ट्रैक्शन के लिए भी कैल्शियम रिक्वायर्ड होता है, कैल्शियम ज़रूरी होता है। और इसीलिए आप समझ सकते हो कि कैल्शियम अपने हार्ट के लिए भी ज़रूरी होता है, क्योंकि अपने हार्ट में होते हैं कार्डियक मसल्स जो अपने हार्ट को कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होने में मदद करता है। और हमें पता है कि मसल्स की कॉन्ट्रैक्शन के लिए हमें कैल्शियम की ज़रूरत होती है, तो इसलिए कैल्शियम अपने हार्ट के लिए भी ज़रूरी होता है। और अगर हम एंजाइम्स की बात करें तो हमारे बॉडी में कुछ ऐसे एंजाइम्स होते हैं जिनको एक्टिवेट करने के लिए, जिनकी एक्टिवेशन के लिए कैल्शियम की ज़रूरत होती है, क्योंकि ये एंजाइम्स मौजूद ज़रूर होते हैं लेकिन वो एक्टिवेट तभी होते हैं जब कैल्शियम उन्हें एक्टिवेट करता है ज़रूरत के हिसाब से। तो अभी अगर ये वीडियो आपको काम का लगा होगा तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना और वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना।